नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करते हैं एक ज़रूरी टॉपिक पर, यानी कि हम अपनी पुरानी मिट्टी को कैसे रिचार्ज करें और उसको पहले जैसी ताकतवर कैसे बनाएँ। इसको हम कुछ स्टेप में बात करेंगे वन बाय वन करके। सबसे पहले आप अपनी मिट्टी ग्रो बैग्स को खाली कर लीजिए और उनको अच्छे से धूप लगा लीजिए। इस तरह से जैसे मैंने ये अपने सारे गमले खाली कर लिए हैं और इनकी मिट्टी को फैला लिया है धूप में। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप एक चीज़ अवश्य ध्यान रखिएगा, अगर किसी पौधे में आपके वायरस आ गया था तो उस मिट्टी को आप दूसरी मिट्टी में ना मिलाएँ, क्योंकि वायरस कई महीनों तक ज़िंदा रह सकता है और वो आपके दूसरे पौधे को भी ख़राब कर सकता है और उस गमले को भी आप अवश्य धोएँ। इसके बाद आप अपने गमले का अच्छे से ड्रेन हॉल चेक करके उस पर दोबारा से कुछ ये ठीकरे छोटे-छोटे आप लगा दीजिए। ये मैंने अपने सभी गमलों में, चाहे वो बाल्टियाँ हैं या गमले हैं, सभी में लगा के छोड़ दी हैं और अच्छे से दो दिन की धूप लगा ली है। और इनमें एक लेयर आप पाँच छः इंच के नीचे पत्तों की ज़रूर बिछाएँ। आजकल तो पत्ते दोस्तों इतने भर भर के मिल रहे हैं और आप थोड़ी सी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, वो पत्ते आप ज़रूर लें। ये पत्ते हमारे खाद के लिए, हमारे पौधों के लिए बहुत अच्छे होते हैं। हम इसको मिट्टी में भी मिलाते हैं और नीचे भी एक ड्रेन लेयर की तरह बिछाते हैं। ये जो हमारी पेंट वाली बाल्टियाँ हैं, जो ये 20 लीटर की हैं, इसमें दोस्तों हम खीरा, ककड़ी जैसी जो बेलें हैं, छप्पन कद्दू हैं, ये बड़े आराम से लगा सकते हैं। लेकिन लौकी, तोरी, कद्दू और वाटरमेलन ये सब हम इनमें नहीं लगाएँगे, वो थोड़े बड़े ग्रो बैग में लगाएँगे। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने अपनी मिट्टी को दो दिन के लिए धूप में फैला के छोड़ दिया था और इसमें कोई भी किसी तरह की कोई जड़ थी वो मैंने हटा दी है, क्योंकि जो पुरानी जड़ें होती हैं वो कई बार सड़ने लगती हैं और हमारे पौधों को ख़राब कर सकती हैं। और इसमें किसी तरह के पत्थर या ये थोड़े मिट्टी के ही ढेले टाइप बन जाते हैं, उनको आप अवश्य तोड़ लीजिएगा। और यहाँ पे आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जब हम ऑर्गेनिक खेती करती हैं तो उसमें मिट्टी में काफ़ी सारे माइक्रोब्स होते हैं। इस मिट्टी को आपने हंड्रेड परसेंट नहीं सुखाना है, इसको दो दिन की धूप काफ़ी है। जब ये हल्की भुरभुरी हो जाए और इसमें हल्की सी नमी बच जाए तो आप इसमें अपना खाद वगैरह मिला के दोबारा से गमले में भरने के लिए तैयार हो जाती है। हंड्रेड परसेंट मिट्टी सुखा देने से उसके जो माइक्रोब्स होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा कि मिट्टी में जो ज़मीन के अंदर पौधे लगे रहते हैं, वो हमारे गमलों के गमलों की अपेक्षा काफ़ी ताकतवर होते हैं, हेल्दी होते हैं और उनमें ज़्यादा फल और सब्ज़ी लगती है, क्योंकि ज़मीन के अंदर काफ़ी सारे सूक्ष्म जीव होते हैं और उसमें काफ़ी सारे यानी कि माइक्रोब्स होते हैं और पौधों के लिए जो पोषक तत्व तैयार करते रहते हैं और जिससे हमारे पौधों को अच्छा न्यूट्रिशन मिलता रहता है। लेकिन जब हम गमले या क्यारी में हम खेती करते हैं तो उसमें एक लिमिटेड मिट्टी होती है और लिमिटेड ही उसमें हम खाद देते हैं। जो एक बार हम उसमें पौधा लगा देते हैं तो वो पौधा सारे उसके न्यूट्रिशन ले लेता है और अगर एज इट इज़ मिट्टी में हम नया पौधा लगा देंगे तो उसमें ना तो उसको कोई पोषक तत्व मिलेंगे, जिसकी वजह से वो पौधा बिल्कुल ग्रोथ नहीं करेगा। हालाँकि ये थोड़ा सा थका देने वाला काम है, लेकिन ये बहुत ज़रूरी भी है। ये यहाँ पर दोस्तों ये सारा प्रोसीजर में कई दिनों से मैं क्या सभी गार्डनर अभी कर रहे हैं और अगर आपने नहीं शुरू किया है तो आप भी इसको शुरू कर दीजिए। दोस्तों जो ये आपकी किश्ती हैं या ड्रम हैं या बड़ी क्यारी हैं, इनको तो खाली करना संभव नहीं है, तो इनको इसी जगह हम अपने पौधे निकाल देने के बाद इसमें यहीं पर दो तीन बार उलट पलट करके खाद मिला देंगे। प्रोसीजर सारा हमने गमले हों या क्यारी हों सब में सेम करना है, बस फ़र्क इतना है कि इनको हम खाली नहीं कर पाते हैं और यहीं पर उल्टा पलटा कर देते हैं। अब देखते हैं दोस्तों जो ये मेरी पुरानी मिट्टी है, इसमें जो मैंने रेशो रखा है वो कुछ इस तरह से है। 50% के हिसाब से मैंने जो है अपनी ये मिट्टी रखी है और इसमें मैंने डाला है 20% सड़ी हुई पुरानी दो साल की गोबर की खाद और 20% वर्मी कंपोस्ट। साथ में साथ में डाले हैं कुछ अन्य पोषक तत्व, जिसमें जैसे नीम की खली है जो हमें हमारे पौधों को किसी फंगस से बचाएगी, और थोड़ा सा बुझा हुआ चूना जो अगर किसी तरह का कोई लार्वा मिट्टी में रह गया है तो उसको नष्ट करेगा, और थोड़ा सरसों खली जिसमें काफ़ी सारे पोषक तत्व होते हैं। साथ में दोस्तों आप रोक फास्फेट या बोन मील अवश्य मिलाएं और थोड़ा सा एक दो चम्मच एक गमले के एक गमले की मिट्टी में ट्राइकोडर्मा ज़रूर मिलाएं। ये फंगस से बच, बचाएगा, क्योंकि हम कई बार सारी कोशिश करते रहते हैं और फंगस से हमारा पौधा ख़राब हो जाता है, इसलिए आप इसमें ट्राइकोडर्मा आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, इसको अवश्य मिलाएं।
क्योंकि गर्मी में हमें काफ़ी पानी देना पड़ता है और कई बार फंगस की प्रॉब्लम आ जाती है। और आजकल दोस्तों जैसे ये तो पतझड़ का मौसम चल रहा है और इतने ज़्यादा पत्ते इधर उधर हैं, पूरे जो सोसाइटी हो या कोई भी कॉलोनी है, उसमें जगह जगह पेड़ तो होते ही हैं, उनके नीचे ढेरों पत्ते आजकल मिल जाते हैं। उन पत्तों को आप अवश्य लाएँ, अपनी मिट्टी में उसको अच्छे से डालें। एक समय बाद ये बहुत अच्छी खाद सड़ने के बाद मिलेगी और मिट्टी हमारी हल्की और भुरभुरी भी रहेगी। यहाँ पर दोस्तों मैंने एक हाथ में अपना कैमरा ले रखा है तो मैं इसको अच्छे से मिक्स नहीं कर पा रही हूँ, लेकिन आप इसको अच्छे से मिक्स ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि नहीं तो कहीं खाद और कहीं मिट्टी रह जाएगी और वो इवनली मिल नहीं पाएगी। ये देखिए दोस्तों, मैं कोशिश कर रही हूँ कि जिस तरह से मैं मिला रही हूँ। और दोस्तों, इसको जब ये आप अच्छे से मिक्स कर लें तो यहाँ पर आप एक कार्य अवश्य करें कि आप अपनी मिट्टी को दो से तीन दिन के लिए कम से कम पानी डाल के छोड़ दें, क्योंकि जब हम इसमें खाद डालते हैं तो उसमें कई बार गैस बनती है और कई तरह के हमारे जो हमने ये पोषक तत्व डाले हैं इनसे रिएक्शन हो सकता है, जिसकी वजह से हमारा पौधा ख़राब हो जाता है। तो आप तुरंत उसमें मिट्टी भर के पौधा ना लगाएं, थोड़े दिन के लिए उसको जितना आपके पास टाइम है, दो दिन, चार दिन, छः दिन, उसको छोड़ दीजिए। कई बार हम इसको पंद्रह पंद्रह दिन भी छोड़ देते हैं। आशा करती हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी। Thank you for watching.